Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Melasma से रिलेटेड मुझे हर वीडियो में बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं, तो इस वीडियो में मैं मेलाज्मा के बारे में बात करूंगी। मेलाज्मा जिसे हम हिंदी में झाइयाँ भी कहते हैं, तो क्या होता है मेलास्मा? ये मेलास्मा या झाइयों में ब्राउन पैचेस हो जाते हैं स्किन पर, ये चीक्स पर, नोज़ पर, फोरहेड पर और आपके अपर लिप पे पैचेस हो सकते हैं। और क्या कारण है जिनकी वजह से मेलास्मा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं? सबसे पहले तो सन एक्सपोजर। सन एक्सपोजर से हमारी स्किन में मेलानिन पिगमेंट बढ़ता है और इसकी वजह से मेलास्मा ज़्यादा हो सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कारण है हार्मोनल चेंजेस, और इसी की वजह से मेलास्मा प्रेगनेंसी में ज़्यादा देखा जाता है और थायराइड पेशेंट्स में मेलास्मा ज़्यादा देखा जाता है। थर्ड इंपॉर्टेंट कारण है मेकअप। तो काफ़ी बार मेकअप से स्किन में इरिटेशन होने की वजह से भी मेलास्मा हो सकता है। अब मैं बात करूंगी कि क्या हैं वो चीज़ें जिनका आप ध्यान रख के मेलास्मा को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। अगले पॉइंट पे जाने से पहले आ, मैं आपको एक बार याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए जिसका नाम है Dadu Medical Centre, और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे स्किन और हेयर से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सबसे इम्पॉर्टेंट सन प्रोटेक्शन। तो सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सही सनस्क्रीन चूज़ करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आपकी प्रॉब्लम के लिए, मेलास्मा के लिए सही सनस्क्रीन physical सनस्क्रीन या broad-spectrum सनस्क्रीन होगा। सही सनस्क्रीन चूज़ करने के लिए आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट से मिले, और physical सनस्क्रीन्स सुपीरियर होते हैं। इनमें जिंक ऑक्साइड, टाइटेनियम डाइऑक्साइड जैसी चीज़ें होती हैं जो एक बार लगाने से काफ़ी लंबे समय तक और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सन प्रोटेक्शन ये देते हैं। अगर आप केमिकल सनस्क्रीन भी लगा रहे हैं तो एसपीएफ के अलावा आप पीए रेटिंग पर भी ध्यान दें। अगर आपके सनस्क्रीन की पीए रेटिंग थ्री प्लस है, ट्रिपल प्लस है या उससे ज़्यादा है तो वो सनस्क्रीन आपके लिए अच्छा है। सनस्क्रीन लगाने में ये भी ज़रूरी है कि कितना लगाना है, और घर से बाहर निकलने से पहले कम से कम 20 मिनट पहले आपको सनस्क्रीन लगाना है। अगर आप चेहरे पे सनस्क्रीन लगा रहे हैं तो आधा चम्मच सनस्क्रीन लगाना ज़रूरी है, तभी आप उसका पूरा बेनिफिट उठा पाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है oral sunscreens. Oral sunscreens भी आजकल अवेलेबल हैं जिनमें एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन्स और फर्न एक्सट्रैक्ट्स होते हैं। तो oral सनस्क्रीन्स लेने से भी आप अपनी स्किन में काफ़ी अच्छा सन प्रोटेक्शन कर सकते हैं।
अगर हम टिप्स की बात करें तो कुछ डर्माटोलॉजिस्ट ओरल मेडिकेशंस देते हैं मेलाज्मा के लिए, जैसे कि ट्रैनेक्सिमिक एसिड। ट्रैनेक्सिमिक एसिड ज़्यादा अच्छा उन लोगों में काम करता है जिनको डीप मेलाज्मा है और वैस्कुलर मेलाज्मा है। और ट्रैनेक्सिमिक एसिड या ऐसी कुछ भी दवाई लेने से पहले आप अपने डर्माटोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलें। अगले पॉइंट पे जाने से पहले आ, मैं आपको एक बार याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए जिसका नाम है Dadu Medical Centre, और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे स्किन और हेयर से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। अगली इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान देनी है वो है क्रीम्स। तो प्लीज़ आप कोई भी ओवर द काउंटर क्रीम अपने चेहरे पे ना लगाएं। Kojic acid, hydroquinone, glycolic acid, तो आप ये क्रीम्स लगा सकते हैं, लेकिन कुछ भी लगाने से पहले आप अपने डर्माटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करें। अगर ये क्रीम्स और ओरल मेडिकेशंस और सनस्क्रीन से भी आपका मेलाज्मा ठीक नहीं हो रहा तो डर्माटोलॉजी क्लिनिक्स में आपके लिए बहुत सारे प्रोसीजर्स अवेलेबल हैं। इन प्रोसीजर्स में केमिकल पील सबसे पहले है, ग्लाइकोलिक एसिड पील या टीसीए पील्स मेलाज्मा के लिए बहुत अच्छी हैं। इनके अलावा आप क्यू स्विच लेज़र्स भी करा सकते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है मार्टिनी। इस ट्रीटमेंट में हम आपके चेहरे पर वैक्यूम से और मशीन से कुछ सिरम्स इन्फ्यूज़ करते हैं। ये सिरम्स होते हैं कुछ ब्लीचिंग एजेंट्स के कॉकटेल्स, और ये आपके सिरम्स आपके चेहरे पर इन्फ्यूज़ करने से आपको हर सेशन में धीरे धीरे अपने मेलाज्मा में इम्प्रूवमेंट दिखेगी। अगली इम्पॉर्टेंट चीज़ है मैजिक ब्लेंड। मैजिक ब्लेंड एक कॉकटेल है कुछ केमिकल्स का, जिसे फेस पे लगाकर कुछ समय तक छोड़ने पर आपको आपके मेलाज्मा में बहुत अच्छा फ़र्क नज़र आएगा। अगर आपको मेलाज्मा है तो आप अभी तक ये समझ चुके होंगे कि ये बहुत लंबी लड़ाई है और बहुत आसानी से आपको मेलाज्मा से छुटकारा नहीं मिलेगा, और इसके लिए आपको रेगुलरली अपने डर्माटोलॉजिस्ट के टच में रहने की ज़रूरत है। और हो सकता है कि आपको कुछ इन्वेस्टिगेशंस भी करानी पड़े देखने के लिए कि अगर आपको कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है जिसका इलाज भी करना ज़रूरी होगा। आई होप melasma से रिलेटेड आपके काफ़ी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अगर आपको मेलाज्मा या झाइयों से रिलेटेड और कुछ भी सवाल हैं या स्किन और हेयर से रिलेटेड और कोई भी सवाल हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए। मैं और मेरी टीम आपके सारे सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेगी। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए और आ, हमारे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए जिसका नाम है Dadu Medical Centre, और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके।